हनी ट्रप मामले की सरगरा शोईता पती स्वापनिल जेन और शोईता पती विज़ा जेन की जमानत अरजी पर समवार को जिला एवं सत्रने आयले में सुनवाई पूरी हुई लेकिन फैसला स्वरक्षित रख लिया गया हनी ट्रप की डोनों आरपितों के खिलाफ केस दर्ज हुए तीन महीने के लगभग समय हो चुका है पुलिस को 90 दिन में चालान पेश करना होता है पुलिस की चालान नहीं पेश करने पर जमानत देने की मांग अरजी में की गई है इसके पहले दोनों ने अंतरिम जमानत की मांग की थी लेकिन कोट ने ये कहते हुए अरजी खारिच कर दी थी कि नियमित जमानत अरजी दारिक करने पर ही अंतरिम जमानत के आविदन पर सुनवाई की जा सकती है आरोपित शोईता पती विजाजेन के वकील धरमेंदर गोरजर ने बताया कि आरोपित की और से नियायले में आविदन परस्तुत किया गया था उसमें निवेधन किया था कि जो प्रतम सूचना रिपोर्ट लगाई गई थी, रिपोर्ट में जो धाराय लगाई गई थी वैशारी धाराय की जाज के विशे में 60 दिनों में चालाण नियालाय में प्रस्तुत करना ज़रुरी था जो पुलिस के द्वारा प्रस्तुत नहीं किया गया इस कारण हमारे द्वारा जमानत की आची का दायर की थी जिसमें आज बहस पूरी हो गई है अभी फैसला आना बाकी है इस कारण हमारे द्वारा जमानत की आची का दायर की थी अधिनस न्याले में पुलिस ने स्वच्छातों से ना होते हुए न्याले में निवेदन किया यह बताया कि पुलिस ने एक और फायर धारा 370 मानव तसकरी के संबन में की थी वो भी इसी मामले में लंबी थे तो हमने विरुद सत्र न्याले में रिविदन की गई थी आदेश के खिलाफ और सत्र न्याले में अभी हम भहस करके आई हैं इन सारे बिंदों पर हमने न्याले में यह भी आक्षेप लगाया प्रसीकुशन पर अभियोजन पर कि वह सच्छा तो न्याले में नहीं है उनके दौरा वहीं दूसरी और मामले में आज पेशी भी थी जिसमें आविदन प्रस्तुत किया गया है कि पुलिस जाजपूरी कर चुकी है लेकिन प्रोसीकुशन ने चौदा फरवरी तक समय मंगा है